चॉकलेट cookies, वनीला cookies या चॉकलेट वनीला cookies, ये तो बहुत खाई होंगी आपने, बट क्या कभी आपने कोई इंडियन फ्लेवर वाली cookies ट्राई की हैं? बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती हैं। तो आज हम बना रहे हैं वही अपने देसी इंडियन फ्लेवर्स वाली cookies जो कि हैं rasmalai cookies. नाम सुनते ही मुंह में पानी आ रहा है ना, और ये cookies बहुत ज़्यादा अच्छी बनती हैं, बहुत ज़्यादा कमाल के फ्लेवर्स हैं इसमें। और इन cookies को मैं आपको Oven और कढ़ाई दोनों में बनाकर दिखाऊंगी। ज़रूर देखिएगा इस रेसिपी को और ज़रूर ट्राई करिएगा। तो आज की ये जो rasmalai cookies हैं, यानी कि हमारी इंडियन फ्लेवर वाली जो cookies हैं, इसमें हम कुछ इंडियन फ्लेवर्स ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें डालूंगी Kesar, जिसके लिए हम Kesar को भिगो कर रखेंगे। तो दो बड़े चम्मच जितना मैंने इसमें दूध लिया है। दूध को अच्छे से गर्म कर लेंगे, माइक्रोवेव या फिर पैन किसी में भी गर्म कर सकते हो। और इस गर्म दूध में अब हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच जितना Kesar के धागे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको Kesar नहीं डालना है तो आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो या फिर Kesar एसेंस भी डाल सकते हो। तो बस इसे एक साइड पर रखेंगे। और इसके बाद अब हम अपनी cookies का डो बनाएंगे, जिसके लिए एक बोल में मैं यहाँ पर ले रही हूँ ये आधा cup यानी कि 100 ग्राम जितना Butter. मैंने अमूल सॉल्टेड Butter यूज़ किया है, आप चाहो तो इसकी जगह देसी घी भी ले सकते हो। बस जो भी चीज़ ले रहे हो ना वो रूम टेम्परेचर वाली लीजिएगा, यानी कि इस तरह से इसमें मार्किंग्स आनी चाहिए, बहुत हार्ड या एकदम से पिघला हुआ नहीं लेना है। अच्छा, अब हम इसे विप करेंगे, जिसके लिए आप इस तरह से हैंड विस्क है तो इस यूज़ कर सकते हो, नहीं तो अगर आपके पास इलेक्ट्रिक विस्कर है तो ये भी यूज़ हो सकता है। इससे इनफैक्ट टाइम और मेहनत थोड़ी कम लगेगी, बट मैं आज आपको इस हैंड विस्क से करके दिखा रही हूँ इसे। और इस Butter को हमें विप करना है, तब तक विप करेंगे जब तक कि ये क्रीमी, लाइट और फ्लफ़ी हो जाएगा कलर और टेक्सचर में। तो Butter को मैंने विप किया और आप देख रहे हो कि पहले से कितना लाइट हो गया है ये कलर में और एकदम क्रीम जैसे स्टिफ पीक्स बन रही हैं इसमें। तो Butter को हमें इतना विप कर लेना है। और इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे आधा cup जितनी पिसी हुई चीनी। इन दोनों चीज़ों को भी हम एक बार फिर से विप कर लेंगे। तब तक विप करना है जब तक कि मिक्सचर एकदम लाइट, क्रीमी और फ्लफ़ी हो जाएगा और इसमें क्रीम जैसे स्टिफ पीक्स बनने लग जाएंगी। अच्छा, जितना अच्छे से आप इस मिक्सचर को विप करोगे ना, उतनी ही फ्लफ़ी आपकी ये cookies बनेंगी। तो मैंने इसे विप कर लिया है और अभी आप देख रहे हो कि कितना एकदम लाइट फ्लफ़ी है ये मिक्सचर, वाइट लग रहा है कलर में तो, और इसमें क्रीम जैसे स्टिफ पीक्स भी बन रही हैं। तो हमें इतना विप कर लेना है। अच्छा, अब इसके बाद हम इस बोल के ऊपर रखेंगे एक छन्नी, जिसमें डालेंगे एक cup जितना मैदा। मैं आज इसे मैदे से बना रही हूँ, आप गेहूं का आटा भी ले सकते हो। और साथ में इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच जितना Suji, बारीक वाली Suji लीजिएगा। और एक बड़ा चम्मच मैं इसमें डालती हूँ Besan. आप चाहो तो इन दोनों चीज़ों को स्किप करके मैदे की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हो। अच्छा, साथ में इसमें आधा छोटा चम्मच मैं Baking powder ऐड कर रही हूँ, ये Baking powder है।
और एक पिंच इसमें डाल देंगे Baking soda, सिर्फ एक पिंच इतना। नमक मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ क्योंकि हमने सॉल्टेड Butter लिया था। अगर आपने अनसॉल्टेड लिया था तो आप इसमें नमक डाल दीजिएगा एक पिंच इतना। तो सारी चीज़ों को छान लिया है। तो अब बारी आती है इसमें फ्लेवर्स ऐड करने की, जिसके लिए इंडियन कोई भी चीज़ बने तो सबसे पहला फ्लेवर जो कॉमन फ्लेवर है वो है Elaichi Powder. तो तकरीबन डेढ़ छोटा चम्मच मैंने इसमें Elaichi Powder डाल दिया है। और साथ में अब ये जो Kesar वाला दूध मैंने भिगो कर रखा था ये डाल रही हूँ मैं इसमें। Kesar बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो। अच्छा, वैसे तो हमने दोनों फ्लेवर्स डाल दिए हैं, आप इसमें केवड़ा एसेंस, थोड़ा सा रोज़ एसेंस कुछ भी डाल सकते हो, बट मैं rasmalai फ्लेवर की cookies बना रही हूँ तो मैं इसमें ना थोड़ा सा rasmalai एसेंस डाल रही हूँ, तकरीबन एक छोटा चम्मच जितना। अगर आपके पास rasmalai एसेंस या रबड़ी एसेंस नहीं है ना तो आप इसे स्किप कर दीजिएगा। जो हमने इलायची और Kesar डाला ना उससे भी अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। तो बस इन सारी चीज़ों को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका ना एकदम सॉफ्ट सा डो बना लेंगे। अच्छा, आटे की तरह ना इसे मसल मसल कर हमें गूंथना नहीं है, बस बिल्कुल हल्के ही हाथों से इसे गूंथेंगे। अच्छा, अब इसके बाद ये जो डो बन गया है इसे आप चाहो तो इसी तरह से नेचुरल कलर में रख सकते हो, बट मुझे इसमें हल्का सा येलो कलर चाहिए तो मैं इसमें थोड़े से drops lemon yellow food colour add कर रही हूँ। फूड कलर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो स्किप कर दीजिएगा क्योंकि फ्लेवर में कोई फ़र्क नहीं आएगा इससे। तो अभी आप देख रहे हो कि डो कितना यमी लगने लग गया ना, अभी से कितना एकदम वाइब्रेंट सा कलर आ गया इसमें। अच्छा, अब इन rasmalai cookies में ना मैं थोड़े से नट्स भी ऐड करती हूँ, जिसके लिए मैंने बारीक कटा हुआ पिस्ता और थोड़ा सा बादाम लिया है। नट्स डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो cookies को प्लेन रख सकते हो, बट हल्के से नट्स ना क्रंच ऐड करते हैं, आप डाल के देखिएगा। तो बस इसे मिक्स करने के बाद अब फाइनली हमारा ये डो बनकर तैयार हो गया है। डो एकदम सॉफ्ट है और डो परफेक्ट है या नहीं इसे चेक करने के लिए ना आप थोड़ा सा पोर्शन लेकर इसमें से एक कुकी बनाकर देखिए। अगर आपको लग रहा है कि इसकी साइड पे कोई क्रैक्स आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि डो अभी ड्राई है, थोड़ा सा दूध इसमें डलेगा। अगर ये इस तरह से परफेक्ट है इसका मतलब है कि डो परफेक्ट है। चलिए अब हमारा डो तैयार हो गया है। अब हम इससे cookies बनाएंगे, बट उससे पहले हम अपने मोल्ड को तैयार कर लेंगे। तो आज की इन cookies को ना मैं आपको कढ़ाई और Oven दोनों में बनाकर दिखा रही हूँ। तो कढ़ाई के लिए मैंने यहाँ पर ये राउंड केक टिन लिया है एल्यूमिनियम का, और जो Oven में बनेंगी उसके लिए मैंने यहाँ पर ये एल्यूमिनियम की ट्रे ली है। इसमें मैं बनाकर दिखाऊंगी क्योंकि ट्रे कढ़ाई में नहीं आएगी तो ट्रे में हम Oven वाली बनाएंगे। और हाँ, अगर इसके अलावा आपके पास ये कोई भी एल्यूमिनियम का बर्तन नहीं है ना, तो इसके अलावा आप कोई स्टील की थाली अगर आपके पास होगी ना घर पर, थोड़ी सी मोटी वाली थाली, तो उसमें भी ये cookies बन जाएंगी। मैं आपको इसमें भी इनफैक्ट आज बनाकर दिखाऊंगी। तो सबसे पहले हम अपने मोल्ड्स को तैयार कर लेंगे, जिसके लिए ना बस आपको इसको अच्छे से ऑयल से या Butter से ग्रीस कर लेना है। मैं ऑयल यूज़ कर रही हूँ इसे ग्रीस करने के लिए, कोई बटर पेपर लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, बस अच्छे से ऑयल से ग्रीस करिएगा। तो ये केक टिन तैयार हो गया है, ट्रे भी तैयार हो गई है। इसी तरह से अगर स्टील की थाली में बना रहे हो तो उसे भी ग्रीस कर लेना है और हमारी ये स्टील की थाली भी तैयार हो गई है। अच्छा, अब जिन cookies को हम कढ़ाई में बनाएंगे उसके लिए कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देते हैं। तो cookies को कढ़ाई में बनाने के लिए कोई भी मोटे तले की कढ़ाई ले लीजिए। इसमें चाहो तो नमक डालना है तो वो डाल सकते हो, मैं बिना नमक के बेक करती हूँ। और फिर कोई स्टैंड रख दो या फिर किसी भी प्लेट को उल्टा करके रख सकते हो और इसे ऊपर से ढक के इसे मीडियम फ्लेम के ऊपर दस मिनट तक गर्म करेंगे।
और इसके बाद अब हम अपने डो के साथ cookies बनाएंगे, जिसके लिए ना इसमें से थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेना है। जितनी भी छोटी बड़ी मोटी पतली आप cookies बनाना चाहते हो उतना सा पोर्शन लीजिए और इसको इस तरह से बाइंड करके रोल करेंगे, फिर हल्का सा प्रेस करेंगे, कुकी की शेप दे देंगे। अगर लगे कि साइड पे कोई भी क्रैक्स हैं, हल्का हल्का से इसे सील कर दीजिए, बहुत ज़्यादा क्रैक्स नहीं होने चाहिए। तो बस हल्का हल्का से इसे एडजस्ट करने पर हमारी ये कुकी बनकर तैयार हो गई है। अच्छा, इन cookies को आप चाहो तो इस तरह से प्लेन भी रख सकते हो, बट मैं इसके ऊपर भी थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लगा रही हूँ, जिसके लिए मैंने बादाम और पिस्ता को फाइनली चॉप किया है। बस इसमें इस तरह से कुकी को रखेंगे, हल्का सा प्रेस करेंगे तो ये ड्राई फ्रूट्स अपने आप ही लग जाएंगे इसके ऊपर। तो बस हमारी ये कुकी तैयार हो गई है। अब हम इसे मोल्ड में अरेंज कर लेंगे। अच्छा, ये cookies जब आप अपने मोल्ड में रखेंगे ना तो आपको इसको साइड से थोड़ा सा आगे की तरफ रखना है और दो cookies के बीच में भी हमेशा गैप रखना है, क्योंकि जब ये बेक होंगी ना तब थोड़ा सा फैल जाएंगी, इसीलिए हमें थोड़ी स्पेस रखनी है बीच में। तो बस मेरा ये मोल्ड तैयार हो गया है। इसे मैं कढ़ाई में बेक कर रही हूँ, तो कढ़ाई भी अब काफ़ी अच्छे से गर्म है। तो अब हम केयरफुली अपने इस मोल्ड को इसमें रख देंगे और इन cookies को हम लो फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे तकरीबन 20 से 25 मिनट तक। टाइमिंग्स जो कुकी की पकने की होती है ना वो हमेशा थिकनेस के ऊपर डिपेंड करती हैं। अगर बहुत पतली cookies है ना तो ये 15 मिनट में हो सकती हैं, अगर थोड़ी सी थिक cookies हैं तो 25 या 30 मिनट भी लग सकते हैं। अच्छा, इसी तरह से हम Oven वाली cookies को अरेंज कर लेते हैं। तो ट्रे में उसी तरह से मैं cookies को थोड़े थोड़े गैप के ऊपर अरेंज कर रही हूँ। तो ट्रे तैयार हो गई है। Oven को मैंने पहले से ही प्री हीट होने के लिए रख दिया था 180 डिग्री पर 10 मिनट के लिए। तो cookies को हम इस प्री हीटेड Oven में रखेंगे और इसे हमें बेक करना है 160 डिग्री पर तकरीबन 12 से 15 मिनट के लिए। Cookies को हमेशा दोनों रॉड्स ऑन पर ही बेक करिएगा। अच्छा, इतनी देर में ये जो स्टील वाली थाली हमने तैयार की थी इसमें भी cookies को अरेंज कर लेते हैं। तो जब कढ़ाई खाली होगी तब हम उसमें ये cookies रख देंगे। अच्छा, अब ये cookies जो हमने कढ़ाई में बेक होने के लिए रखी थी, इन्हें रखे हुए मुझे पूरे 20 मिनट हुए हैं। वाओ, आप देख रहे हो कि कितना अच्छे से फूल गई हैं ये। साइड्स अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये ब्राउन हो गई हैं हल्की हल्की सी। इसका मतलब है कि cookies अच्छे से बेक हो गई हैं। अच्छा, ये cookies अभी गर्म है तो बिल्कुल सॉफ्ट है, तो अभी हम इसे हाथ नहीं लगाएंगे। पहले इसे अच्छे से ठंडा हो जाने के लिए रख देना है। जब ये ठंडी हो जाएंगी तो अपने आप से ही क्रिस्पी हो जाएंगी। अच्छा, इसके बाद अब ये जो Oven में हमने cookies रखी थी इसे रखे हुए मुझे पूरे 14 मिनट हुए हैं। वाह, आप देख रहे हो कि कितना अच्छा कलर आ गया इनके ऊपर। Oven में ना cookies के ऊपर भी अच्छे से कलर आ जाता है क्योंकि हमने दोनों रॉड्स ऑन रखी थी और काफ़ी अच्छे से पक गई हैं cookies. और अभी ये भी गर्म है तो सॉफ्ट हैं, इसे भी हमें पहले पूरा अच्छे से ठंडा हो जाने देना है, फिर हम इसे एक एक करके चेक करेंगे। अच्छा, इतनी देर में अब ये जो स्टील वाली थाली है इसे मैं अपनी इस प्री हीटेड कढ़ाई में रख देती हूँ। कढ़ाई ऑलरेडी गर्म थी और इसे उसी तरह से लो फ्लेम के ऊपर 20 से 25 मिनट के लिए बेक करना है। तो इस cookies को रखे हुए भी 20 मिनट हुए हैं। कलर साइड से हल्का हल्का ब्राउन हो गया है, इसका मतलब है कि ये वाली cookies भी अच्छे से बेक हो गई हैं। तो इन्हें भी निकाल कर ठंडा हो जाने देंगे।
तो फाइनली तैयार हो गई हैं आज की हमारी ये rasmalai cookies. आप देख रहे हो कि देखने में ही कितनी यमी लग रही है, एकदम वाइब्रेंट कलर वाली cookies हैं ये। और ये बिल्कुल अच्छे से अब सारी cookies ठंडी भी हो गई हैं, तो अब हम फटाफट से एक एक करके इन cookies का टेक्सचर और टेस्ट चेक करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे ये कढ़ाई वाली cookies जो हमने बनाई थी, जब ये ठंडी हो जाएंगी बहुत ईजिली ये मोल्ड से भी अलग हो जाएंगी। और आप देख रहे हैं इसका कलर ऊपर से कितना अच्छा येलो कलर आया है इसमें। और इसके नीचे की साइड से देखिए बिल्कुल अच्छे से ये क्रिस्पी हो गई हैं, परफेक्ट जाली है इसमें। तो कढ़ाई में बनाइए चाहे आप Oven में बनाइए, आपकी cookies एकदम परफेक्ट बनेंगी। तो इन cookies को अब हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। आप देख रहे हो कि कितनी यमी लग रही हैं ये cookies, देखने में जितनी यमी है ना, खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी हैं। अच्छा, इसके बाद अब ये जो Oven वाली cookies हैं, Oven वाली cookies भी बहुत ज़्यादा अच्छी बनी हैं। बस Oven और कढ़ाई में सिर्फ इतना फ़र्क होता है कि ऊपर से कलर आ जाता है Oven वाली cookies में, कढ़ाई में ऊपर से कलर नहीं आ पाएगा। बट मुझे लग रहा है कि कढ़ाई वाली cookies देखने में ज़्यादा अच्छी लग रही हैं क्योंकि ऊपर से वो येलो कलर की ही हैं। वैसे अदरवाइज़ टेक्सचर में, टेस्ट में ये cookies बिल्कुल सेम होंगी, तो आप किसी में भी बना सकते हो इसे। तो है ना बहुत ही आसान cookies बनाना। तो बस इसे भी प्लेट में निकाल लेना है। और इसी तरह से अब ये जो स्टील की थाली में हमने बनाई थी, ये भी cookies बिल्कुल सेम बनी है, इजीली अलग हो जाएंगी, परफेक्ट कलर है, परफेक्ट टेक्सचर है। और आप देखिए एल्यूमिनियम मोल्ड में जो बनाई थी और जो हमने स्टील की थाली में बनाई है, दोनों सेम है। तो अब अगर आपके पास एल्यूमिनियम का कोई बर्तन नहीं है तो आप स्टील की थाली में भी इन cookies को बना सकते हो। तो चलिए अब इन cookies का मैं आपको फाइनल अंदर का टेक्सचर चेक करवाती हूँ। तो देख रहे हैं आप कितनी एकदम परफेक्ट जालीदार टेक्सचर है और कलर तो आप देख ही रहे हैं कितना यमी लग रहा है। बिल्कुल जैसे वो बेकरी में बनती है ना खस्ता वाली cookies, बिल्कुल वैसी बनेंगी ये। और फ्लेवर बहुत ज़्यादा गज़ब का है ये। मेरे हस्बैंड को तो ये cookies इतनी ज़्यादा पसंद आई ना, जब मैंने उन्हें टेस्ट करवाया तो एक कुकी की बजाय उन्होंने चार cookies खाई। सीरियसली ये इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती हैं। तो अगर आपको भी मेरी तरह इंडियन मिठाइयों वाले फ्लेवर्स बहुत पसंद है ना, तो ये rasmalai cookies तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और इन cookies को अब आप अपनी टी कॉफ़ी के साथ एंजॉय करो या किसी भी एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हो, ये काफ़ी देर तक ख़राब नहीं होंगी। तो ज़रूर से ट्राई करना इन rasmalai cookies को और मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।